Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So Uttarakhand State Eligibility Test Paper 1 के फाइनल रिवीजन के लिए top 50 plus most important MCQs and previous year questions की सीरीज आज मैं लेकर आई हूँ। ये वही सवाल है जो कि आपको सिलेक्शन दिलाएंगे एंड इस वीडियो में स्टूडेंट्स मैं आपको कुछ ऐसे ट्रिक्स भी बताने वाली हूँ जिससे इजीली आप लोग कॉन्सेप्ट्स भी समझ जाओगे एंड एग्जाम में करेक्ट आंसर्स को भी आइडेंटिफाई कर पाओगे। तो आपके लिए ये सेशन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसके साथ ही आपको कुछ होमवर्क क्वेश्चंस भी दिए जाएंगे जिनके आंसर्स आप मुझे कमेंट करके ज़रूर शेयर कीजिएगा।
आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए Paper 1 पर मेजर फोकस रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यही वो सेक्शन है जो कि आपको सिलेक्शन लेने में मदद कर सकता है। सो इसके लिए कंप्लीट कोर्स हमने लॉन्च किया है जहां पर आपको फुल सिलेबस वीडियो लेक्चर्स हम प्रोवाइड करवाते हैं बहुत ही ज़्यादा सिंपल लैंग्वेज में, रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के साथ और कुछ ट्रिक्स के साथ। यहाँ पर आपके कॉन्सेप्ट्स क्लैरिटी की हम श्योरिटी देते हैं। साथ ही आपको फुल सिलेबस नोट्स मिल जाएंगे जिसको इजीली मोबाइल फोन में भी डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हो। फुल सिलेबस मॉक टेस्ट है जिसमें से as it is 100% questions examination में बहुत बार पूछे गए हैं। तो स्टूडेंट्स ये मॉक टेस्ट आपकी फाइनल प्रिपरेशन में बहुत हेल्प करता है। साथ ही 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक जहां पर आपको previous year questions, repeated and most expected questions की सीरीज मिल जाएगी, वो भी आंसर्स एंड डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ। सो अगर आप स्टूडेंट्स इसको ज्वाइन करते हो अभी भी तो बहुत इजीली Paper 1 में अच्छा स्कोर कर सकते हो। फ्री वीडियोस के एक्सेस के लिए Global Online ऐप को डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में आपको कोर्स का नाम लिखना है। इसके ओवरव्यू के बाद आप कंटेंट पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपके सामने मेरे लेक्चर्स हैं। अगर आप सिर्फ यहाँ पर इस फोल्डर में मेरे लेक्चर्स, टेस्ट सीरीज और नोट्स को फॉलो करते हो तो भी आपका सिलेक्शन 100% होगा ही। इसके अलावा इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर फ्री डेमो वीडियोस भी हैं एंड यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं जहां पर आपको theory lectures, MCQ lectures and test मिल जाएंगे जो कि काफी है आपकी तैयारी के लिए। सो गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट करके आप इसकी पूरी इंफॉर्मेशन भी ले सकते हो एंड इसको इजीली ज्वाइन भी कर सकते हो। फर्स्ट क्वेश्चन है the study of why does stressful living results in heart attack. इस क्वेश्चन में दो टर्म्स दी हैं कि जो भी पर्सन तनावपूर्ण जीवन जीते हैं उनको हार्ट अटैक आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब कहा है कि ये कौन सी रिसर्च हमें बताता है। Options are descriptive, explanatory, correlational या फिर फिजिबिलिटी रिसर्च। अब देखो स्टूडेंट्स, ये दो चीजें एक दूसरे पर डिपेंडेंट है कि कोई अगर तनावपूर्ण जीवन जी रहा है तो श्योरिटी है कि उनको हार्ट अटैक आने के चांसेस हैं। इस चीज को रिसर्च में कहा जाता है कॉज एंड इफेक्ट, कि एक चीज की वजह से किसी दूसरे चीज पर प्रभाव उसका पड़ सकता है। एंड जब भी हम रिसर्च में कॉज एंड इफेक्ट की बात करते हैं इसका मतलब है we are talking about explanatory research, यानी कि व्याख्यात्मक शोध। सो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी।
Next question is the research stream of immediate application is. तो वो कौन सा रिसर्च होता है जिसमें इमीडिएटली हमें एक्शन लेना पड़ता है? अब देखो कई जगह ऐसी होती है जैसे हॉस्पिटल है या स्कूल मैनेजमेंट है, वहां पर अगर कोई इश्यूज हो जाते हैं तो सोचने समझने का या डिस्कशन करने का मौका नहीं मिलता, वहां पर हम लोगों को इमीडिएटली एक्शन लेना पड़ता है। तो ऐसे में करेक्ट आंसर क्या है? कॉन्सेप्चुअल रिसर्च। क्या उस समय अगर हमारे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो हम आगे कुछ कर सकते हैं? नहीं। एक्शन रिसर्च, इमीडिएटली हमें वहां पर कुछ ना कुछ निर्णय लेना होता है। फंडामेंटल रिसर्च यानी कि बेसिक रिसर्च जो कि सिर्फ नॉलेज को गेन करने के लिए इस्तेमाल की जाती है, या फिर एम्पेरिकल रिसर्च जो कि केस स्टडी के दौरान सबसे ज्यादा इस्तेमाल की जाती है। तो इस ऑप्शन, इस क्वेश्चन में करेक्ट आंसर है option number two, that is action research. अब आप लोगों ने अप्लाइड रिसर्च का नाम भी सुना होगा। एक्शन रिसर्च जो होता है वो अप्लाइड रिसर्च का ही एक टाइप होता है एंड इमीडिएटली जब भी हमें कोई डिसीजंस लेने होते हैं तो वहां पर ये दोनों ही रिसर्च को यूज किया जाता है। Next question is the web portal of Swayam Prabha is maintained by. So Swayam Prabha क्या है? ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, बेस्ट प्लेटफॉर्म है एजुकेशन के लिए। सो, इनका एक वेब पोर्टल है जो कि मेंटेन करता है Doordarshan, Google India office, IIT Kharagpur या फिर इन्फ्लिबनेट सेंटर। ओके, सो स्वयं प्रभा को मेंटेन किया जाता है इन्फ्लिबनेट सेंटर के द्वारा। अब यहाँ पर एक होमवर्क क्वेश्चन पहले मैं आपको देती हूँ कि स्वयं प्रभा, इतना तो मैंने बता दिया कि ये हमें डीटीएच चैनल सर्विसेज प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। अब होमवर्क क्वेश्चन ये है कि कितने डीटीएच चैनल स्वयं प्रभा हमें देता है एंड कितने सेशंस उसमें डेली रन होते हैं। ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो बार-बार एग्जाम में आता है। ओके, सो जैसे कि इस क्वेश्चन में पूछा गया था, करेक्ट आंसर है इन्फ्लिबनेट। सो इन्फ्लिबनेट के फुल फॉर्म क्या होती है? इंफॉर्मेशन एंड लाइब्रेरी नेटवर्क, ठीक है, इंफॉर्मेशन एंड लाइब्रेरी नेटवर्क ये होता है INFLIBNET centre. Next question is andragogy is also refer to as. So teaching aptitude का ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एंड्रागोगी की बात की जाए, इसका मतलब है we are talking about adult learning. So यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो हर एक ऑप्शन में अडल्ट लर्निंग की बात की गई है। तो ये क्या होता है? Compressed theory of adult learning, comprehensive theory of adult learning, continued theory of adult learning या फिर condensed theory of adult learning. Okay, so andragogy होता है comprehensive theory of adult learning. इसमें बहुत ही ज्यादा डिटेल में बताया जाता है कि अडल्ट लर्नर्स कैसे सोचते हैं, क्या उनके विचार रहते हैं किसी भी पॉइंट को लेकर के। एंड साथ ही एंड्रागोगी में adult learning and adolescent learning दोनों में डिफरेंस भी बताया जाता है।
Correct answer is option number two. Next question is alternative education is also known as, यानी कि वैकल्पिक शिक्षा को और क्या कहा जाता है? Family education, non traditional education, traditional education या फिर नॉन फैमिली एजुकेशन। देखो ऑल्टरनेटिव एजुकेशन जैसे आप लोगों ने ओपन स्कूल्स के बारे में पढ़ा होगा, डिस्टेंस एजुकेशन के बारे में पढ़ा होगा, ये सब एजुकेशन क्या होती हैं? इनफॉर्मल होती है, नॉन ट्रेडिशनल एजुकेशन होती है। तो ऑल्टरनेटिव एजुकेशन मतलब नॉन ट्रेडिशनल एजुकेशन। एंड यहाँ पर प्राइमरी एजुकेशन जो होती है वो होती है हमारी स्कूल एंड कॉलेज की एजुकेशन, जहाँ पर डेली स्टूडेंट्स को कॉलेज या स्कूल जाना होता है, लेक्चर्स अटेंड करने होते हैं। एंड ऑल्टरनेटिव एजुकेशन क्या होती है, जैसे जॉब के साथ साथ बच्चे पढ़ाई करते हैं, जॉब के साथ साथ एक्स्ट्रा कोर्सेज करते हैं, वो सब नॉन ट्रेडिशनल यानी कि ऑल्टरनेटिव एजुकेशन में चीजें आती हैं। अगला क्वेश्चन है, during teaching a teacher statements and encourage statements that encourage students to elaborate on an answers, either their own words or that of others will be called. Exact definition दी हुई है, टीचिंग का ही एक मेथड है जिसकी ये डेफिनेशन है। इसमें कहा है कि टीचर की एक स्टेटमेंट, कई बार हम टीचर्स कुछ बच्चों को बोल देते हैं, अगर मैं एक ऐसी स्टेटमेंट बोल रही हूँ जिसमें मैं किसी स्टूडेंट को मोटिवेट कर रही हूँ, एनकरेज कर रही हूँ कि आपने जो आंसर दिया है वो सही दिया है, उसको थोड़ा सा और इलेबोरेट करो, चाहे बुकिश लैंग्वेज में चाहे अपनी भाषा में ईजीएस्ट वे में उसको इलेबोरेट करो। ऐसा जब टीचर बोलते हैं तो वो टीचिंग का कौन सा स्किल माना जाता है? Options are structuring, instructional variety, engagement in the learning process या फिर probing. So correct answer here is option number four, that is probing. ये एक बेस्ट टीचिंग स्किल मानी जाती है जिसमें एज अ टीचर आपकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि आप किसी स्टूडेंट को मोटिवेट करो। एंड यहाँ पर इंस्ट्रक्शनल वेराइटी, बहुत से स्टूडेंट्स ने आंसर जरूर सोचा होगा। इंस्ट्रक्शनल वेराइटी होती है लर्निंग को कैसे हम अलग-अलग तरीके से पढ़ा करके इंटरेस्टिंग बना सकते हैं, कि अगर टीचिंग का लर्निंग का एक तरीका काम नहीं कर रहा तो उसको बदल कर हम किसी और तरीके से स्टूडेंट्स का इंटरेस्ट अपने तरफ बढ़ा सकते हैं। Next question is, in which method of research the independent variable is manipulated to observe and measure, measure its effects on dependent variable? So research aptitude का ये क्वेश्चन है, वेरिएबल्स में से पूछा गया है। जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल होते हैं उनको अगर मैनिपुलेट किया जाए, उनमें अगर कुछ चेंजेस लाए जाएं एंड उनको चेंज होने के बाद उसका जो इफेक्ट है वो डिपेंडेंट वेरिएबल पर अगर हमें नजर आ जाए तो इस रिसर्च को क्या कहा जाता है? Options are ex post facto, experimental, case study या हिस्टोरिकल। अब देखो हिस्ट्री में तो जो चीजें हो चुकी हैं वो हो चुकी हैं, इससे किसी भी चीज पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ सकता, आप जितनी मर्जी रिसर्च कर लो। अगर हम लोग यहाँ पर एक्सपेरिमेंटल रिसर्च को मानकर चलें तो साइंस लैब में अगर कोई एक्सपेरिमेंट करता है, एक केमिकल को दूसरे केमिकल से मिला देता है, तो पहले वाले केमिकल में भी तो कोई ना कोई चेंजेस होंगे ना। यानी कि इंडिपेंडेंट वेरिएबल में चेंजेस करने से डिपेंडेंट वेरिएबल में भी बदलाव, उसके इफेक्ट देखे जा सकते हैं। ये होता है एक्सपेरिमेंटल मेथड। कहीं पर भी किसी के भी चेंजेबल फिनोमिना की अगर बात की जा रही हो तो आप लोगों ने एक्सपेरिमेंटल मेथड को ही सिलेक्ट करना है। Okay, next question is, a student's T test is typically used in, देखो टी टेस्ट यूज होता है, एक हमारे पास जी टेस्ट होता है रिसर्च में, टीचिंग में सॉरी, ठीक है। सो टी टेस्ट यूज किया जाता है in comparing two groups to see if their means differ, ठीक है। दो अलग अलग ग्रुप्स हैं स्टूडेंट्स के, दोनों को हमने सेम टास्क करने के लिए दे दिया। अब हमें देखना है कि टी टेस्ट हमें ये बताता है कि दोनों ही ग्रुप्स की क्या परफॉर्मेंस रही, सेम टाइम दिया गया था, सेम टास्क उनको दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, बहुत इंपॉर्टेंट है, टाइप्स ऑफ इवैल्यूएशन है, formative, summative, criterion referenced and norm referenced. Direct definitions दी गई हैं। परसेंटाइल रैंक, देखो अगर आपने थियरी सेशंस मेरे देखे हैं तो आपको पता होगा कि परसेंटाइल रैंक कहाँ पर दिए जाते थे। फाइनल एग्जाम्स में परसेंटाइल रैंक दिए जाते हैं एंड फाइनल एग्जाम्स मतलब समेटिव इवैल्यूएशन। सो बी का, बी को हम ए से मैच कर लेंगे, बी को फर्स्ट से मैच करके देखो आंसर तो आपको यहीं से मिल गया, ठीक है। फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन होता है जो क्लास के दौरान टीचर और स्टूडेंट्स के बीच में डिस्कशंस होती हैं। ओके, सो यहाँ पर आप लोग इसमें आंसर में थोड़ी सी गड़बड़ है, करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री ही होगा। Formative evaluation, standards indicative of mastery, summative evaluation, percentile rank and standard scores are used for reporting. Criterion reference में क्राइटेरिया सेलेक्ट कर दिया जाता है, जैसे मैंने मान लिया कि जिन स्टूडेंट्स के 60% से ज्यादा मार्क्स होंगे सिर्फ मैं उन्हीं को पास करूंगी, तो ये क्राइटेरिया जहां पर सेट कर दिया जाता है, इट्स इंटेंशन टू जज लर्निंग स्टैंडर्ड्स, ठीक है। एंड नॉर्म रेफरेंस क्या करता है, एक स्टूडेंट के परफॉर्मेंस को दूसरे स्टूडेंट्स के परफॉर्मेंस के साथ कंपेयर किया जाता है। The intention of using it is to identify scope and potential for improvement. Next question is also very important. The phrase TL modeling of teaching implies that. TL, अब देखो टीचिंग लर्निंग बहुत इजी है। टीचिंग लर्निंग मॉडल जो होता है वो क्या बताता है, वो हमें सिर्फ यही बताता है कि teaching and learning are integrally related acts, ठीक है। अब ये कैसे पॉसिबल है? अगर एक टीचर अच्छा पढ़ा रहा है तो दिखती सी बात है कि स्टूडेंट्स का स्कोर अच्छा रहेगा, स्टूडेंट्स का रिजल्ट भी अच्छा आएगा। तो इसीलिए ये दोनों चीजें इंटीग्रली एक दूसरे से रिलेटेड होती हैं। Next is teaching differs from training and conditioning In so far as it promotes teaching और ट्रेनिंग मैंने डिफरेंस आपको बताए हैं कि दोनों चीजें एक दूसरे से अलग होती है। किस बेसिस पे? Discipline drill, critical thinking, steady association या फिर मास्टरी ऑफ फैक्ट्स। ठीक है, सो ये क्रिटिकल थिंकिंग के लेवल पर चीजें एक दूसरे से बिल्कुल हमेशा अलग रहती है। टीचिंग में एक टीचर आकर के स्टूडेंट्स को नॉलेज देते हैं, उनके साथ अपना नॉलेज शेयर करते हैं, उनको कुछ नया सिखाते हैं। ट्रेनिंग एक शॉर्ट पीरियड के लिए चलता है, वन ईयर या फिर कुछ मंथ्स के लिए। एंड कंडीशनिंग क्या होता है, जो ऑलरेडी इनबिल्ट या फिर ऑलरेडी चीजें किसी स्टूडेंट के पास हैं, उनको जो नॉलेज है उस चीज को एक बेटर वे में लेकर जाना। सो क्रिटिकल थिंकिंग ही इन चीजों को आपस में अलग करती है। Next question is a proposal that may provisionally serve as a starting point for further research is known as. ठीक है, सो इसको कहा जाता है हाइपोथेसिस, थियरी, मॉडल या फिर प्रिंसिपल। रिसर्च को स्टार्ट करने के लिए एक इनिशियल लेवल पर इसको यूज किया जाता है, ये होता है hypothesis. Hypothesis steps of research में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब देखो, सबसे पहला रिसर्च में होता है आप लोगों को प्रॉब्लम के बारे में पता होना चाहिए जिसका सॉल्यूशन आप लोग ढूंढना चाहते हो। उसके बाद क्या हो जाता है, आप लोगों को हाइपोथेसिस भी जनरेट करना पड़ता है, परिकल्पना करनी पड़ती है कि अब इसका सॉल्यूशन लेने के लिए ये ट्रिक ट्राई करें, ये करें या फिर ये करें। तो एक हाइपोथेसिस एक ऐसा स्टेप होता है जहां से हमें आगे का रास्ता क्लियरली मिल जाता है। Next is arrange the following steps in the process of hypothesis testing in proper sequence. So hypothesis testing के भी कुछ स्टेप्स होते हैं। वैसे तो देखो मैंने आपको बताया है कि स्टेप्स ऑफ रिसर्च होते हैं, उसी का एक पार्ट होता है हाइपोथेसिस। अब हाइपोथेसिस करने का भी कुछ रूल्स होते हैं, कुछ स्टेप्स होते हैं जो इस पेपर में पूछे गए हैं। ये सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं। ओके, सो हाइपोथेसिस के लिए सबसे पहले हमें सेटअप करना होता है नल या ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को। अगर इस चीज को हमने सेटअप कर लिया तो आगे की चीजें इजी हो जाती हैं। यहाँ से देखेंगे तो ये दो ऑप्शंस हमारे गलत हैं। उसके बाद select the level of significance, महत्व का स्तर हमें देखना है कि किस लेवल पर कितना इंपॉर्टेंस हमें किसी चीज को देना है। अगला है फिर हमारे पास सी या ई, दो ऑप्शंस हैं, ठीक है। तो सी बोलता है एस्टैब्लिश द डिसीजन रूल, निर्णय नियम को स्थापित करना कि ये हमारा डिसीजन रूल है, हमें इतने के बीच में ही काम करना है। या फिर अगला है सिलेक्ट टेस्ट स्टेटिस्टिक्स। तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर कि हम सिग्निफिकेंस के लेवल को सेलेक्ट करने के बाद टेस्ट के स्टेटिस्टिक को सेलेक्ट करते हैं। अब हाइपोथेसिस सेलेक्ट करने के बाद हमें उसकी टेस्टिंग भी करनी जरूरी होती है, तभी उसको फाइनलाइज किया जा सकता है कि क्या जो हाइपोथेसिस हम सही मान रहे हैं वो एक्चुअल में सही है या नहीं है। ये टेस्टिंग बहुत ज्यादा जरूरी होती है।
ओके, सो इसलिए करेक्ट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर फोर। इसके बाद आप देख सकते हो, इसके बाद आता है establish the decision rule, then we have performance computations and last में कंक्लूजन को ड्रॉ किया जाता है। Next question is when a sample is chosen because it is available to the researcher, it is known as what? So it is known as probability sampling, convenience sampling, systematic या फिर objective sampling. तो देखो ऑब्जेक्टिव सैम्पलिंग नाम का तो कोई भी पॉइंट रिसर्च में होता ही नहीं है, ठीक है। कन्वीनियंस क्या होता है आपके पास? अब मैं आपको बोल रही हूँ ना कि आप आ, कल मुझसे मिलना, अब आप पूछोगे कि किस समय मिलना, मैं बोलूँगी अपने कन्वीनियंस के हिसाब से कभी भी आ जाना मुझसे मिलने। तो कन्वीनियंस होता है कि जो बेस्ट टाइम आपको सूट करता है, जो बेस्ट अवेलेबल फ्री टाइम आपके पास है। तो कन्वीनियंस सैम्पलिंग भी ऐसे ही होता है जो अवेलेबल है। अब आपने रिसर्च के लिए कुछ ज्यादा दिमाग नहीं लड़ाया, आपके पास जो अवेलेबल चीजें थी, थी आपने उनको उठा लिया और अपना रिसर्च क्या कर दिया, डायरेक्टली स्टार्ट फिर यहाँ से कर दिया। ओके, सो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आगे भी हम सैम्पलिंग को डिटेल में देखेंगे। कन्वीनियंस सैम्पलिंग करेक्ट है। Which of the following curriculum development models come under technical scientific model? So देखो technical scientific model इतना important तो नहीं है, but फिर भी ये है टाबाज मॉडल, ये एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। Next question is reflective level teaching is different from memory level because the pattern of communication that is involved in reflective level teaching is basically what? So आपको पता है टीचिंग के तीन लेवल्स होते हैं, रिफ्लेक्टिव, मेमोरी सबसे छोटा होता है memory, then we have reflective level, ठीक है, सबसे छोटा मेमोरी, सबसे हाईएस्ट लेवल होता है रिफ्लेक्टिव लेवल, एंड मिडल में आता है अंडरस्टैंडिंग लेवल ऑफ टीचिंग। तो इसमें कहा है कि रिफ्लेक्टिव लेवल जो है वो मेमोरी लेवल से बहुत अलग होता है, बिल्कुल सही। अब इसका कारण क्या है, because the pattern of communication that is involve in reflective level is basically, it is basically transactional, ठीक है, ये क्या होता है, ट्रांजैक्शनल मॉडल होता है। तो यहाँ से एक चीज क्लियर हो गई कि रिफ्लेक्टिव लेवल आपका ट्रांजैक्शनल होता है। Next question is which of the following evaluation system provides choice for students to select from the prescribed courses? So कुछ समय पहले ही हायर एजुकेशन में ये इनिशिएटिव लिया गया है कि स्टूडेंट्स अपने हिसाब से अपने सब्जेक्ट्स को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये सिस्टम आया है चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम, इसके नाम से पता चला है अपने चॉइस के सब्जेक्ट्स को चूज किया जा सकता है एंड क्रेडिट भी यहाँ पर स्टूडेंट्स को उस लेवल पर ही मिलते हैं। तो that is CBCS. Next is which of the following is a method of quantitative research? So quantitative research की जब भी हम बात करते हैं तो वो हमेशा स्ट्रक्चर्ड अप्रोच को ही फॉलो करता है, ये हमेशा क्वांटिटी पर फोकस करता है।
Next question is in research null hypothesis यानी कि शून्य परिकल्पना when rejected offers the scope of accepting the alternative और ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस। ठीक है, तो इसमें कहा है कि जब भी हम नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट करते हैं मतलब कि हम ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर रहे हैं। बिल्कुल सही, क्योंकि नल के अलावा और ऑप्शन सिर्फ ऑल्टरनेटिव का ही होता है। अगर हम इसको भी रिजेक्ट करके कुछ नहीं करेंगे तो फिर हाइपोथेसिस का मतलब ही क्या बना। इसलिए नल को रिजेक्ट करते हैं तो ऑटोमेटिकली ऑल्टरनेटिव को हम सेलेक्ट कर रहे होते हैं। Next is when the null hypothesis is rejected but there will be chances for committing a beta rather than alpha error. तो ऐसा कभी भी नहीं हो सकता, इसीलिए फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है और सेकंड स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। Correct answer is option number 3। ऐसे केस में जब भी हम नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट करते हैं वो अल्फा एरर होता है। Next is which of the following research method employs internal and external criticism for shifting as evidences and data. तो ये होता है historical method. Correct answer is option number 3. Next question है सैम्पलिंग से रिलेटेड जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें पूछा है non probability sampling. Okay, so दो टाइप्स होते हैं सैम्पलिंग के, प्रोबेबिलिटी एंड नॉन प्रोबेबिलिटी, दोनों के फर्दर फोर फोर टाइप्स होते हैं। ठीक है, simple random, dimensional. Simple random जो है इसका नाम ही बताता है ये प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग है। डायमेंशनल सैम्पलिंग होता है आपका नॉन प्रोबेबिलिटी। ऑलरेडी एक वीडियो है जिसमें ट्रिक्स के साथ ये चीजें याद करवाई गई हैं। तो ऑप्शन नंबर 2 आ गया। देखो यहाँ पर ऑप्शन 1 है तो ये ऑप्शन गलत है, यहाँ पर भी 1 है तो ये भी गलत है। ठीक है, इसके बाद स्नोबॉल सैम्पलिंग, स्नोबॉल सैम्पलिंग भी नॉन प्रोबेबिलिटी होता है। Then we have cluster sampling, cluster sampling आता है आपका प्रोबेबिलिटी के अंदर। Then we have quota sampling, that is also non-probability, and stratified sampling आ जाता है। ठीक है, सो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर 2, 3 एंड 5। यहां से आप याद रख सकते हो नॉन प्रोबेबिलिटी है convenience, voluntary response, purposive and snowball. Already detailed video है, link will be in the, uh, link I will add in the description box. Next question is, a researcher studies the effect of peer group interaction on learning styles. The variable learning style in the study function is the dependent variable. ठीक है, निर्भर चर की as it is definition है। Which among the following is not a kind of plagiarism? So plagiarism क्या होता है? साहित्यिक चोरी होती है जो कि रिसर्च के दौरान अगर की जाए तो वो एक अपराध के रूप में मानी जाती है। ठीक है, सो इसमें कहा है not a kind. Patch writing, ऊपर से गलती करके उसको लिख देना, that is also a type of, uh, plagiarism. Untainted plagiarism, accidental, accidental जो होता है होता तो वो भी प्लेजरिज्म ही, इसमें नॉट पूछा है। डायरेक्ट भी एक टाइप ही है अनटेंड प्लेजरिज्म यानी कि बेदाग साहित्यिक चोरी, उसको किसी भी तरीके की साहित्यिक चोरी नहीं माना जाता है। Next is according to the behaviourist school of psychology the teacher is. So behaviourist theory जो होती है, बिहेवियरिस्ट स्कूल ऑफ साइकोलॉजी है, उसके हिसाब से वो बोलते हैं कि टीचर एक ऐसा पर्सन होता है जो कि स्टूडेंट्स के लेवल के हिसाब से, उनके इंटरेस्ट और उनके माइंडसेट के हिसाब से क्लासरूम के एनवायरनमेंट को क्रिएट करता है। यानी कि अगर छोटे बच्चे हैं तो पोएम्स के थ्रू, गानों के थ्रू, गेम्स के थ्रू उनको सिखाएँगे। बड़े बच्चे हैं तो उनको उस लेवल पर सिखाएँगे कि उनका प्रीवियस नॉलेज कितना है। तो इस हिसाब से यहाँ पर देखते हैं करेक्ट आंसर क्या है। Classroom facilitator, no. Store house of knowledge, ऐसा नहीं कि ज्ञान का भंडार है बस पटक दो बच्चों पर, ये भी गलत है। A leader in the classroom, teacher एक लीडर कभी भी नहीं होता है क्लासरूम में, ठीक है। लास्ट है creator of favourable learning conditions, एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करना जहाँ पर बच्चे इंटरेस्ट के साथ चीजों को समझ भी सके और उनको पढ़ भी सके। Correct answer is option number 4। Next question है application, analysis and synthesis are example of. So आपके पास जो नॉलेज है, आपने उस नॉलेज को अप्लाई भी किया, उसका विश्लेषण भी किया और फिर उसको सिंथेसिस यानी कि उसका संश्लेषण भी किया। तो ये किसका एग्जाम्पल होता है? हाईएस्ट लेवल अगर आप अपने, um, थिंकिंग एबिलिटीज को लेकर जाते हो तो ही आप उस नॉलेज को अप्लाई कर सकते हो। अब देखो ये कहाँ से क्वेश्चन आया, लेवल्स ऑफ टीचिंग में से आया। मेमोरी लेवल में जो आप सीखते हो क्या उस चीज को कहीं अप्लाई कर सकते हो? नहीं कर सकते। अंडरस्टैंडिंग लेवल में आप उसको थोड़ा सा डीपली समझते हो, लेकिन फिर भी आप नहीं समझते कि कैसे उसको अप्लाई करना है एंड कैसे उस चीज को एनालाइज करना है। सो, यहाँ पर उसके बाद आता है आपके पास highest level, that is understanding level and reflective level, ठीक है। तो ये highest, highest order thinking skills हमें बताता है, जहाँ पर हम अपने नॉलेज को रियल लाइफ सिचुएशंस में अप्लाई कर सकते हैं और एनालाइज कर सकते हैं कि कहाँ कमी रही थी, कहाँ हमसे गलती हुई थी और कैसे उससे बाहर निकला जा सकता है। सो, ये थे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। फर्स्ट क्वेश्चन है, Takshashila is an important archaeological site and UNESCO declared it to a world heritage site in the year what? So Takshashila ancient Indian university है जो कि बुद्धिस्ट एजुकेशन के लिए बहुत ही ज्यादा फेमस थी। इस यूनिवर्सिटी को अब एज एन यूनिवर्सिटी तो कंसिडर नहीं किया जाता, ये यूनेस्को के द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट कंसिडर कर दी गई है। कौन से ईयर में ये डिक्लेरेशन हुआ था, इस एग्जाम में इस क्वेश्चन में पूछा गया है। अब देखो स्टूडेंट्स, ऑप्शंस हैं 1980, 90, 92 और 78।
सो, इसका करेक्ट आंसर बताने से पहले आपको ये भी बता देती हूँ कि तक्षशिला के साथ साथ नालंदा यूनिवर्सिटी को भी यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट बना दिया था एंड ये question as it is exam में आएगा। इसको 2009 में डिक्लेयर किया गया था एंड तक्षशिला को 1980 में वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर कर दिया गया था। Next question is, which of the following universities threw all university examinations open to girl in 1883? So देखो गर्ल्स के लिए कौन सी यूनिवर्सिटी ने सारे एग्जामिनेशंस जो हैं वो खोल दिए थे, यानी कि गर्ल्स को किसी भी तरीके के कॉलेज में एंट्री लेने के लिए एंट्रेंस एग्जामिनेशन नहीं दे, देना पड़ता था। 1883 में ये कौन सी यूनिवर्सिटी ने शुरुआत की थी? ये इलाहाबाद थी, बॉम्बे यूनिवर्सिटी, दिल्ली यूनिवर्सिटी या फिर यूनिवर्सिटी ऑफ मद्रास। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है university of Madras. Okay okay students, यहाँ पे यूनिवर्सिटी ऑफ मद्रास नहीं होगा, करेक्ट आंसर है university of Bombay, option number two. अब देखो यूनिवर्सिटी ऑफ मद्रास 1881 में काम किया था, सेम काम उन्होंने किया था, और बॉम्बे यूनिवर्सिटी ने 1883 में गर्ल्स के लिए सारे एग्जामिनेशन, एंट्रेंस एग्जामिनेशन बंद कर दिए थे। उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि 1877 में कलकत्ता यूनिवर्सिटी, कलकत्ता यूनिवर्सिटी ने जो मैट्रिकुलेशन यानी कि मैट्रिक्स का एग्जामिनेशन होता है वो भी गर्ल्स के लिए बंद करवा दिया था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स हैं। Next question is, in ancient India education was free. क्या पुराने समय में जो एजुकेशन होती थी वो बिल्कुल फ्री होती थी? बिल्कुल सही है। सेकेंड स्टेटमेंट है in ancient India education was centralised. So देखो सेंट्रलाइज्ड एजुकेशन नहीं होती थी, एजुकेशन हमेशा नॉन सेंट्रलाइज्ड होती थी। इसमें बच्चों को बहुत ज्यादा कंफ्यूजन रहता है। अब देखो क्या होता था, सेंट्रलाइज्ड होता है कि किसी सिर्फ एक ही सब्जेक्ट का बच्चों को पढ़ाया जाएगा। जैसे आजकल सेंट्रलाइज्ड एजुकेशन होती है, कोई नॉन मेडिकल का बच्चा है उसको सिर्फ नॉन मेडिकल का ही नॉलेज होगा, बाकी चीजों के बारे में कुछ नहीं पता होगा। लेकिन अब उस समय एजुकेशन नॉन सेंट्रलाइज्ड होती थी, यानी कि आपकी इनर नॉलेज के साथ साथ, इनर डेवलपमेंट के साथ साथ आपकी आउटर डेवलपमेंट भी होती थी। आपके सब्जेक्ट्स के साथ साथ आपको एक्स्ट्रा वेद पुराण भी पढ़ाए जाते थे। इसलिए स्टेटमेंट टू बिल्कुल गलत है और statement one is absolutely correct. Next question is, which of the following are logical steps for an instruction design system under MOOC? So सबसे पहले मूक का पता होना चाहिए। मूक क्या होता है? मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज होते हैं। यहाँ पर कभी भी कोई भी स्टूडेंट किसी भी कोर्स के लिए इजीली एनरोल हो सकते हैं। ओके, सो इसमें इंस्ट्रक्शंस दी जाती है, इंस्ट्रक्शनल डिजाइन के कुछ स्टेप्स होते हैं जो कि पूछे गए हैं। Policy analysis, need analysis, content analysis, learner analysis and assignment analysis. अब देखो ये वाला क्वेश्चन इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि मूक एक ऐसा टॉपिक है जो कि आपका हायर एजुकेशन, ICT, people development and environment सब जगह पूछा जाता है। तो सबसे पहले एक पर्सन को पता होना चाहिए कि उनकी नीड्स क्या क्या है। अगर आपको पता होगा आपकी क्या जरूरत है, क्या सीखना चाहते हो, तभी आप आगे बढ़ पाओगे। पहले नीड एनालिसिस है, then we have content analysis, then learner analysis, और यहाँ पर आप देख सकते हो ये तीन ही स्टेप्स इसमें होते हैं। Next question is the University of Calcutta, Bombay and Madras were to set up on the model of what? So ये तीनों यूनिवर्सिटीज कौन से मॉडल पे सेटअप हुई थी? Oxford University, Cambridge, University of London या फिर University of Edinburgh. So correct answer से पहले ईयर बता देती हूँ कि जो भी ये सेटअप हुआ था ये 1857 में सेटअप हुआ था एंड यूनिवर्सिटी कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के पैटर्न को इसमें फॉलो किया गया था। Next is as per NEP 2020, gross enrollment ratio GER is sought to be achieved to the extent of 50% by what? So देखो NEP 2020 के बहुत सारे एम्स हैं, बहुत सारे टारगेट्स हैं। सो, इन्होंने कहा था कि 50% हम अपना ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो की इसमें कितने बच्चे एनरोल हो जाएँगे उसका एक इन्होंने टारगेट रखा है 50% का, वो कब तक अचीव करने वाले हैं? तो ये अचीव होगा 2035 तक, 2035 तक, ठीक है। 10% इनका टारगेट था 2030 तक, तो कुछ भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। Okay, next question is the government of India created Department of Science and Technology in the year. So Department of Science and Technology Government of India ने बनाया था। अब देखो इसके नाम से पता चल रहा है अपने साइंस और टेक्नोलॉजी, आज के समय में चंद्रयान ये सब इंडिया ही तो कर रहा है, है ना। सो, कैसे साइंस और टेक्नोलॉजी को बढ़ावा दिया जाए, कैसे उन पर मेजर फोकस करके लोगों का इंटरेस्ट उस तरफ बढ़ाया जाए, इसीलिए Department of Science and Technology को बनाया गया था 1971 में, जो कि मई के मंथ में एस्टैब्लिश हुआ था। Next question is, the ancient system of education in India included education of which of the following ancient text? So ancient text की जब भी हम बात करते हैं तो डायरेक्टली आपको पता होना चाहिए कि हम धर्मसूत्र की बात कर रहे हैं, ठीक है। Next question is, according to NEP 2020, India will be promoted as global study destination, providing premium education at affordable cost, thereby helping to restore its role as what? So देखो NEP 2020 ये बोलता है कि ग्लोबल स्टडी डेस्टिनेशन में इंडिया का नाम भी आ जाना चाहिए प्रीमियम एजुकेशन के लिए, यानी कि बेस्ट एजुकेशन के लिए, ठीक है। एंड इसका जो भी अफोर्डेबल कॉस्ट है वो सब गवर्नमेंट लेने को तैयार है। एंड इसमें इसका रोल क्या होगा? इसका रोल होगा विश्व गुरु के नाम से इंडिया को जाना जाएगा। ये NEP 2020 का एक टारगेट है।
अगला क्वेश्चन है, who among the following founded the Imperial Library which he wanted to see as a future Bodleian Library और British Museum of the East. ठीक है, ये क्वेश्चन इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस उसको देख लीजिए। करेक्ट आंसर है Lord Curzon. Next is very important question, Which of the following specific programs are initiated by UGC for the promotion of values and ethical practices? So UGC ने कुछ इनिशिएटिव लिए हैं जिससे कि वो विशिष्ट कार्यक्रम को, जिससे कि वो मूल्य और नैतिक प्रथाएं जो हैं इंडिया में उसको बढ़ा सकें। तो उसका करेक्ट आंसर क्या है? Options are Jeevan Kaushal, second is Diksharambh, Vishwa Bharat, Guru Dakshata, Vishwa Darshan. So Jeevan Kaushal भी है, then we have Diksharambh and last is Guru Dakshata. ये तीन चीजें हैं बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। नैतिकताओं के बारे में बच्चों को जो सिखाया जाएगा वो इन्हीं की मदद से सिखाया जाएगा, ऐसा यूजीसी ने डिसाइड किया है। Next is which uh, what is the full form of NCIVE? So इस तरीके के फुल फॉर्म्स आपको डायरेक्टली पता होनी चाहिए। It stands for National Committee for the Integration of Vocational Education. Vocational Education क्या बोलती है कि अपना जो डेली डेली के सब्जेक्ट्स हैं, medical, non medical, whatever the subjects we have, उनके अलावा हमें वोकेशनल एजुकेशन यानी कि एक्स्ट्रा जो आपके इंटरेस्ट के सब्जेक्ट्स हैं, जैसे वोकेशनल में आपको कंप्यूटर्स हो सकता है, अगर जिन स्टूडेंट्स को आगे वेब डिजाइनिंग में जाना है, जिन लोगों को मैकेनिकल साइड इंटरेस्ट है उनको मैकेनिकल इंजीनियरिंग के बेसिक्स, जिनको नर्सिंग में जाना है उनके नर्सिंग के बेसिक्स सिखाए जाते हैं। तो इसीलिए वोकेशनल एजुकेशन जरूरी है एंड इसके लिए कमेटी बनाई गई है, that is called National Committee for the Integration of Vocational Education. Her government school में ये अभी प्रोग्राम रन हो रहा है बहुत सालों से। Which of the following are the state universities of India? Very important question. State, center uh, और जितने भी प्राइवेट पब्लिक यूनिवर्सिटीज हैं, नाम इनके याद रख लीजिए। स्टेट यूनिवर्सिटीज में सबसे पहला नाम जो आता ही है वो है सरदार पटेल यूनिवर्सिटी गुजरात, दूसरा है आचार्य नागार्जुना यूनिवर्सिटी आंध्र प्रदेश और तीसरा है गुवाहाटी यूनिवर्सिटी आसाम। ये तीन नाम स्टेट के नाम पर बहुत ही ज्यादा फेमस हैं। देखो ये करेक्ट आंसर इजीली आपको मिल गया। ओके, यही क्वेश्चन बार बार आता है। अब होमवर्क क्वेश्चन ये देती हूँ कि बताइए Nagaland university and Sikkim university ये स्टेट है, सेंटर है, कौन सी यूनिवर्सिटीज की कैटेगरी में आती है? एग्जाम में यही क्वेश्चन आएगा, देख लेना। Okay, next is which of the following are included among the institutes of agricultural research? Agricultural research के इंस्टीट्यूट में कौन कौन से आते हैं नाम? ये आते हैं Indian Council of Agricultural Agricultural Research, Indian Institute of Food Technology and Indian Dairy Research Institution. यहाँ पर किसी भी तरीके के एग्रीकल्चरल मार्केटिंग के बारे में नहीं है, ठीक है। बाकी ऑप्शंस बहुत इजी थे।
According to NEP 2020, the first vertical of Higher Education Commission of India will be the so इनके हिसाब से एजुकेशन को बेहतर बनाने के लिए सबसे पहला वर्टिकल क्या होना चाहिए? ये होना चाहिए नेशनल एजुकेशन रेगुलेटरी काउंसिल, कि नेशनल लेवल की एजुकेशन जो है उसको रेगुलेट, उसको शुरू कैसे किया जाए, इन सब चीजों का प्लान करना। Okay, so NHERC is the correct answer. दूसरी शिफ्ट में ये क्वेश्चन ऐसे पूछा गया था कि नेशनल एजुकेशन रेगुलेटरी काउंसिल जो है ये किस कमीशन के द्वारा एनईपी के अंडर डिक्लेयर की गई थी? तो आपका आंसर होना चाहिए हायर एजुकेशन कमीशन के अंदर। ठीक है, next is Xuanzang visited India and became student of Takshashila University. तो क्या ये सही है? बिल्कुल ठीक है, ये बिल्कुल गलत है क्योंकि जुआंग जैंग तक्षशिला यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट नहीं थे। Xuanzang visited India and became student of Yoga Shastra, ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। वो तक्षशिला में नहीं पढ़े थे, वो योग शास्त्र के स्टूडेंट थे। ठीक है, so correct answer is option number 4। NITI Aayog, very interesting and very important topic. So NITI Aayog is neither a constitutional nor statutory body. बिल्कुल सही है, ना ये कॉन्स्टिट्यूशनल है ना स्टैट्यूटरी बॉडी है। ये कौन सी बॉडी है? ये प्लानिंग कमीशन। देखो पहले हमारे पास एक प्लानिंग कमीशन होता था, बताइए कौन से ईयर में प्लानिंग कमीशन को बंद कर दिया गया, खत्म कर दिया गया। प्लानिंग कमीशन होता था उसको बंद कर दिया गया और उसी साल कुछ ही समय में नीति आयोग को चालू कर दिया गया। तो नीति आयोग भी प्लान करता है, लेकिन ना ये स्टैट्यूटरी बॉडी है ना ही कॉन्स्टिट्यूशनल है। ओके, अगला स्टेटमेंट है NITI Aayog is a policy think tank of government of India. तो ये थिंक टैंक है, ये हेल्प करता है सिर्फ सोचने में, डिसीजन लेने में, आगे उस पर कैसे काम करना है ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती। So correct answer is option number 1, both the statements are true. Next is IGNOU hosts secretariats of the SAARC consortium on open and distance learning, जिसको सैकोडिल कहा जाता है, and the global mega university network initially supported by. So ये दो इनिशिएटिव की बात की गई है, सैकोडिल and global mega university network. इन दोनों को सपोर्ट किसने किया था? इन दोनों को यूनेस्को ने सपोर्ट किया था एंड होस्ट किया था इग्नू ने। तो ये क्वेश्चन भी एज इट इज गोल गोल करके पूछा गया है 2 से 3 बार। Next is what is the full form of Samanvay? ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसकी फुल फॉर्म है skill assessment matrix for vocational advancement of youth. So देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पर एक चीज मैं आपको क्लियर कर देती हूँ कि वोकेशनल एजुकेशन से रिलेटेड जितने भी इनिशिएटिव्स हैं या जितने भी ऐसे छोटे-छोटे प्रोग्राम्स हैं वो कब बनाए गए, उनकी फुल फॉर्म्स और कौन उनके लिए रिस्पॉन्सिबल है, मिनिस्ट्री कौन सी उनके लिए रिस्पॉन्सिबल है, ये जरूर पढ़कर जाना। अगर ये चीजें अभी तक नहीं पढ़ी हैं, इस पे सेपरेट वीडियो चाहिए तो कमेंट करके मुझे बता दीजिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, technical education in is that which emphasizes on learning on teaching, uh, learning on techniques as technical procedures and necessary skills and aims at preparing technicians usually above the secondary level. There is no distinction between vocational education, industrial and technical education. So यहाँ पर देखो ये है स्टेटमेंट वन लिखा हुआ, ठीक है। स्टेटमेंट वन बिल्कुल ट्रू है और स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। इसमें कहा है कि नो डिस्टिंक्शन बिटवीन, यहाँ पे नो नहीं होगा, डिस्टिंक्शन होती है वोकेशनल, इंडस्ट्रियल और टेक्निकल एजुकेशन के बीच में। ओके, अंतर होता है, तीनों बिल्कुल डिफरेंट डोमेन पे काम करती हैं, तीनों का बिल्कुल डिफरेंट रोल्स होते हैं। So correct answer is option number three. Which of the following hardware was used by the first generation computers? So computer में टोटल फाइव जनरेशंस हैं फ्रॉम वन टू फाइव, एंड हर एक जनरेशन में एक अलग हार्डवेयर, एक अलग सिस्टम यूज किया जाता है जो कि उसकी फंक्शनैलिटीज को, उसकी प्रोसेसिंग स्पीड को इंक्रीज करने में और उसके साइज को कम करने में मदद करता है। यहाँ पर फर्स्ट जनरेशन की बात की गई है तो पहला ऑप्शन है ट्रांजिस्टर्स, वैक्यूम ट्यूब्स, वीएलएसआई और इंटीग्रेटेड सर्किट्स, जिसको आईसी के नाम से जाना जाता है। अब देखो स्टूडेंट्स, ये जो वीएलएसआई है इसके साथ ही आपके पास यूएलएसआई और एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होता है। आपको पता होगा कि आजकल स्मार्ट टेक्नोलॉजी है, तो ये जो है वीएलएसआई ये लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, इसका मतलब ये फर्स्ट जनरेशन तो नहीं हो सकता। So first generation we have is vacuum tubes. यहाँ से जरूर क्वेश्चन आता है, तो ये टेबल आप लोगों ने सिर्फ याद रख लेना है। देखो फर्स्ट जनरेशन कौन से पीरियड से कौन से पीरियड के बीच में था, मेन टेक्नोलॉजी या हार्डवेयर इसमें क्या यूज होता था, ये आपको याद रखना है। यहाँ से जरूर क्वेश्चंस आते हैं। Next question is which of the following is the binary equivalent of 25। So देखो बहुत आसान क्वेश्चन है। बाइनरी लैंग्वेज वो होती है जो कंप्यूटर समझता है। अब आप कंप्यूटर में अगर 25 लिखते हो तो वो उसको इनमें से किसी एक में कन्वर्ट करता है। अब इसको कैसे कन्वर्ट करना है, बचपन में आप लोगों ने एलसीएम निकालना सीखा था। 25 का 2 से एलसीएम निकालना है, जो भी नंबर होगा उसका टू से, टू से एलसीएम निकालना है, ठीक है। ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, तो यहाँ पर 1 आ जाएगा, रिमाइंडर 1 बच गया ना। सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, रिमाइंडर इज जीरो। थ्री टू ज़ा सिक्स, पूरा कट हो गया तो 0। फिर से 2 से करना है, टू वन ज़ा टू, सो यहाँ पर आ गया 3 है तो यहाँ पर आ जाएगा 1। अब इसको इस डायरेक्शन में पढ़ना है तो ये है 1 1 0 0 1। सो देखो करेक्ट आंसर क्या है, 1 1 0 0 1, that is option number 2। Similarly मैंने आप लोगों को चलो एक और क्वेश्चन दे दिया, थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का बाइनरी नंबर बताइए, याद रखिएगा 2 से ही इसको डिवाइड करना है, ओके।
Next is which of the following is the fastest to read from and write to than the other kind of storage in a computer. So computer के चार स्टोरेज डिवाइसेस का नाम दिया है, इसमें बोला है इनमें से सबसे ज्यादा फास्टेस्ट रीड और राइट कौन करता है। रीड का मतलब है फाइल के अंदर जो भी चीजें हैं उसको पढ़ना, उसको देखना। राइट का मतलब है फाइल में कोई नई, जैसे सीडी है या कुछ भी है उसमें नई चीज को ऐड करना। सबसे फास्ट काम कौन करता है? Floppy disk, hard disk, CD ROM और RAM. Okay, so floppy disk भी स्लो है, हार्ड डिस्क की स्टोरेज कैपेसिटी चाहे अच्छी होती है बट फास्ट प्रोसेसिंग के लिए ये यूज नहीं होता। अब कंफ्यूजन है रैम और रोम में। सो, देखो सीडी आप सबने सुना होगा, ठीक है, देखी भी होगी, कॉम्पैक्ट डिस्क होता है सीडी का नाम। रोम का मतलब होता है रीड ओनली मेमोरी, ये क्वेश्चन एग्जाम में आएगा। रैम का मतलब होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी एंड सबसे ज्यादा फास्टेस्ट मेमोरी इन चारों में से है रैम। अगर रैम ऑप्शन नहीं होता या रैम के अलावा अगर आप लोगों के पास जैसे कि रजिस्टर्स दिए होते, कैशे मेमोरी दी होती, तो ये करेक्ट आंसर्स होने थे। Okay, the main two components of CPU are. अब सीपीयू क्या होता है? सीपीयू को बोला जाता है brain of computer. Okay, CPU की फुल फॉर्म क्या होती है कमेंट करके बताइएगा, एग्जाम में बहुत बार आता है। ठीक है, दो कंपोनेंट्स होते हैं सीपीयू के अंदर, कंट्रोल यूनिट एंड एएलयू, यानी कि सीयू प्लस एएलयू, एएलयू और बस, कंट्रोल यूनिट और register, registers and main memory. देखो ये तो मेमोरी आ गई, रजिस्टर भी एक मेमोरी का ही प्रकार होता है, तो ये दो तो बिल्कुल नहीं होंगे इनमें, क्योंकि कंपोनेंट पूछा है, मेमोरी के टाइप्स नहीं पूछा है। अब बस क्या करती है? बस का मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह पर डेटा ट्रांसफर के लिए इंटरनली काम करती है, तो ये भी नहीं होगा। सो करेक्ट आंसर है option number one, that is C U and A L U. A L U मतलब arithmetic and logical unit. CPU की फुल फॉर्म कमेंट करके बताइए। So what is an acronym for? What नहीं, यहाँ पे स्वॉट होगा, एस डब्ल्यू ओ टी। ठीक है, स्वॉट का फुल फॉर्म क्या होता है? देखो इंटरनेट में स्वॉट को इंट्रोड्यूस किया गया है, इंटरनेट से फायदे भी हैं नुकसान भी है, इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए स्वॉट की फुल फॉर्म बनाई गई है strengths, weaknesses, opportunities and threats. Okay, internet हमें स्ट्रेंथ भी देता है, काम करने की ताकत भी देता है, हमारी कमजोरी भी है, अपॉर्चुनिटीज देता भी है और छीनता भी है, साथ में खतरों, खतरा भी इससे बहुत ज्यादा होता है, है ना। Next question is what is important in ICT supported teaching learning strategies. So देखो जो टीचिंग लर्निंग होती है क्लासरूम में भी होती है, अलग-अलग प्रकार की होती है, लेकिन जहां पर हम आईसीटी यानी कि Information and Communication Technology मतलब इंटरनेट, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, ये सब चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, तो कहाँ पर इम्पोर्टेंट होता है ये? एनिमेशन टेक्निक्स के लिए होता है? बिल्कुल नहीं।
असेसमेंट प्लान्स के लिए मूल्यांकन करने की योजनाएं हमें आईसीटी बताता है, नहीं बताता है। हमारे ऑब्जेक्टिव्स को क्लियर करता है, उद्देश्य क्लियर करता है। उद्देश्य तो देखो एज अ टीचर आपको ही क्लियर करने होंगे। क्लियर इंस्ट्रक्शंस में ये हमें हेल्प करता है। अब जैसे मैं आपको काफी चीजें बोल रही हूँ, हो सकता है स्टूडेंट्स को वो चीजें शायद क्लियर सुनाई ना दें या वो समझ ना पाए क्या है। तो अगर आईसीटी, जैसे आपके सामने ये स्क्रीन है, इसमें क्वेश्चन लिखे भी हैं, अब मैं आंसर बताऊंगी, कई बच्चे नहीं सुनेंगे। अब यहाँ पर आंसर डिस्प्ले हो जाएगा तो उनको क्लियर चीजें दिख जाएगी। तो इंस्ट्रक्शंस देने का तरीका मेरा बिल्कुल क्लियर हो रहा है क्योंकि मैं यहाँ पर अपनी क्लास में आईसीटी का इस्तेमाल कर रही हूँ। Okay, which one of the following acronyms matches incorrectly with their full forms? So यहाँ पर चार फुल फॉर्म्स दी गई हैं, बहुत कॉमन टर्म्स हैं, आपको बताना है कौन सी गलत है। GIS Geographic Information Sensor, GPS Global Partitioning System, ATM Automated Teller Machine सब लोग यूज करते हैं, सिम सब्सक्राइबर एंटिटी मॉड्यूल। तो देखो जीपीएस भी मोबाइल फोन में सबके होता है, एटीएम भी सब जाते हैं, सिम भी सबके पास है। गलत है यहाँ पर जीआईएस जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सेंसर, इसकी फुल फॉर्म में मिस्टेक है। Okay, next question is a byte is a group of what. देखो अब आप लोग बोलते हो, कई बच्चे बोलते हैं मेरे पास आज इंटरनेट पैक है, मेरे पास मुझे दो जीबी डेटा मिलता है, कई बोलते हैं मुझे वन पॉइंट फाइव जीबी डेटा मिलता है। तो ये बी क्या है? ये बाइट होते हैं। ओके, सो इसमें बोला है कि एक बाइट इक्वल्स टू कितने बिट्स, दो बिट, चार बिट, आठ बिट या सोलह बिट। तो याद रखिए एक बिट, एक बाइट बनता है आठ बिट्स को मिलाकर, यानी कि छोटे छोटे ऐसे आठ बिट्स बनेंगे, उन सबको मिला करके एक बाइट बन जाता है। सिमिलरली अगले आठ अगर हम ऐसे बनाते हैं तो ये हमारे पास दो बाइट हो गए। तो one byte equals to small eight bits. Okay, अब यहाँ पर ये चार्ट याद रखना है, स्मॉलेस्ट यूनिट बिट होती है, उसके बाद आती है बाइट। ओके, एक बिट बाइनरी डिजिट या जीरो या वन, एक निबल चार बिट्स। अगर यहाँ पर वन बाइट की जगह वन निबल पूछा होता तो फोर बिट्स आंसर होता, चार बिट्स, उसके बाद एक byte equals to eight bits, उसके बाद आता है one K B equals to one zero two four bytes, one M B equals to one zero two four kilobytes. ठीक है, देखो उसके बाद आता है one G B equals to one zero two four M B. तो स्मॉलेस्ट यूनिट है bit, then byte, then bit, then nibble, then byte, उसके बाद kilobyte, megabyte, gigabyte. So one GB data equals to one zero two four megabyte आपको मिलता है टू जीबी डेटा, तो इसको आप कैलकुलेट कर सकते हो। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है, बस इस टेबल को याद रख लीजिए।
Which of the following memory has highest access speed? तो सबसे ज्यादा एक्सेस स्पीड किसकी होती है? हमने पहले देखा था हार्ड डिस्क, रैम, रोम और कैशे मेमोरी। मैंने आपको अभी बताया कि वैसे तो हमने क्या बताया रैम की होती है, लेकिन उस वक्त क्योंकि कैशे मेमोरी ऑप्शन नहीं था, रैम से ज्यादा एक्सेस हाईएस्ट स्पीड होती है कैशे मेमोरी की। इसको कैश मेमोरी या कैशे मेमोरी कुछ भी बोल सकते हैं, सबसे ज्यादा फास्ट होता है ये। टेम्परेरी मेमोरी होती है, इसमें जो भी डेटा होता है वो परमानेंट स्टोर नहीं होता, टेम्परेरी स्टोर होता है। एक बार सिस्टम आपका ऑफ हो जाएगा, मोबाइल को स्विच ऑफ कर दोगे, कैशे मेमोरी का डेटा डिलीट हो जाता है। One G B is equals to what? अभी बताया वन जी बी किसके बराबर होता है, ये होता है one zero two four K B, ठीक है। सो इसके लिए ये वाला चार्ट याद रख लीजिए, bit, byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte और पेटाबाइट, ये सीक्वेंस है। बस इसको 1024, 1024 करते रहना है या two two raise to power ten इस तरीके से करते जाना है। ओके, डिटेल्ड वीडियो ऑलरेडी है, नहीं देखा है जहां पर मैंने बहुत आराम से ये कॉन्सेप्ट्स बताए हैं, तो बता दीजिए कमेंट करके नहीं समझ में आया है ये, वीडियो का लिंक दे दूंगी आपके साथ, ठीक है। अगर ये सेशंस पसंद आ रहे हैं और चाहते हो कि कंटिन्यू करूं तो एक बार प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर अपडेट दे दीजिएगा। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.